हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग हम लोग आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले आपको यहाँ पे विनर्स के नाम दिखाई दे रहे होंगे। इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई, ये जीवन में इसी तरह से आगे बढ़ते रहें। अगर आप अपना नाम यहाँ देखना चाहते हो तो आपको क्वेश्चन ऑफ द डे जो पूछा जाएगा ना, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करना है। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ईरानियन पार्लियामेंट को किस नाम से बुलाया जाता है? मजलिस, डायट, मजलिस या सोरा बोथ। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, यानी कि मजलिस के नाम से जो है ईरानियन पार्लियामेंट को बुलाया जाता है। तो देखिए अगर कोई कॉमेंट करके इंडियन के जो नेबरिंग कंट्री है ना उनके बारे में अगर उनके पार्लियामेंट के नाम अगर आप लिख दो तो बड़ा अच्छा होगा। वैसे मैंने नोट्स में इसे लिख दिया है और जो अपडेटेड नोट्स मिलेंगे, जिन्होंने नोट्स परचेस किया है उनको प्रोवाइड कर दिया जाएगा ये सारे नाम। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, नोबेल पीस प्राइज़ जो है यूएनओ को कब मिला था ये बताना है। तो देखिए 2001 में जो है नोबेल पीस प्राइज़ जो है दिया गया था कॉफी अन्नान और यूएन दोनों को। जो कॉफी अन्नान थे वो यूएन के सेक्रेटरी थे। यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ, वेट अ मोमेंट, यहाँ से देखो नोबेल पीस प्राइज 2021 में कॉफी अन्नान और यूएन दोनों को दिया गया था। और अगर आप लोगों को याद होगा तो कॉफी अन्नान की बहुत सारी इमेजेस न्यूज़पेपर में भी आती थी और बहुत सारी बुक में भी जो है इनकी फ़ोटो छपती थी, मुझे बहुत अच्छे से याद है। और इनका नाम सिंस कॉफ़ी था तो वो मैं कॉफ़ी से इसको रिलेट कर लेता था, तो मुझे याद है, वो मेरी पुराने बातें याद आ गई मुझे आज। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो यहाँ तक अगर देख लिया आपने तो प्लीज़ वीडियो को अगर लाइक कर दोगे तो बुरा मायने नहीं मानूंगा मैं, और इसे शेयर भी कर देना है अपने दोस्तों के बीच, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना है आपको। यहाँ से देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। और एक और बात मैं आपको बता दूं, नोबेल पीस प्राइज़ या फिर कोई भी हो जो 2021 में अनाउंस किए गए हैं, प्लीज़ याद कर लीजिए। कोई कमेंट करके अगर बता सके पीस प्राइज़ किन किन लोगों को दिया गया है तो बड़ा अच्छा होगा। नोट्स में वैसे मैंने इन सारी चीज़ों को कवर करा रखा है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताना है वर्ल्ड की जो सबसे लार्जेस्ट मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है लैंड एरिया के अकॉर्डिंग, वो कौन सा कंट्री है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Kazakhstan, B is the right answer. लेकिन अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि वो मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री कौन है जहाँ पे पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा लोग वहाँ पे रहते हैं? कमेंट करके आप लोग बताइएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, उससे पहले आप आंसर देख सकते हो। तजिकिस्तान जो सॉरी कजाकिस्तान जो है वर्ल्ड का सबसे क्या है लार्जेस्ट लैंड लॉक्ड कंट्री है। लैंड लॉक का मतलब होता है इसको कहीं से भी सी नहीं मिलेगा, यानी कि ये जो ट्रेड करेगा अदर कंट्रीज़ के साथ वो अपने नेबरिंग कंट्री पे टोटली डिपेंड रहेगा। और डिसएडवांटेज है इंडिया के पास बहुत सारे पोर्ट है जहाँ से वो क्या कर सकता है, अलग अलग कंट्री से ट्रांसपोर्टेशन कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which territory established European Union. देखिए यूरोपियन यूनियन जो है इस्टेब्लिश की गई है किस टेरिटरी के द्वारा, तो आपको इसका राइट आंसर बताना है। उससे पहले मैं कोई इंपॉर्टेंट बात बता दूं, ईयू भी इसे बोला जाता है यूरोपियन यूनियन। और इससे ना हाल में ही इंग्लैंड, हाल में तो नहीं बट थोड़ा सा टाइम तो हो ही गया है, इंग्लैंड बाहर आ चुका है। तो इंग्लैंड जो है बाहर आया आ चुका है रेफरेंडम के द्वारा। और रेफरेंडम क्या होता है कमेंट करके अगर कोई एसएसटी पढ़ने वाले बच्चे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए रेफरेंडम क्या होता है। आप डिटेल्स में, थोड़ा सा डिटेल्स में बता दोगे तो लोग कमेंट को लाइक वगैरह कर देना है आपको, लोग पढ़ भी लेंगे। तो देखिए यूरोपियन यूनियन में क्या हुआ, रेफरेंडम हुआ और उसके बाद जो है इंग्लैंड वहाँ से बाहर हो गया। ये क्वेश्चन एग्जाम में शायद पूछा जा सकता है, तो मैंने सोचा आपको एक्सप्लेन करके बता दूं। तो देखिए यहाँ पे किस ट्रेटरी के द्वारा जो है ये जो ट्रीटी हुई थी यूरोपियन यूनियन जो है, ये इसे बोला जाता है मैस्ट्रिस्ट जो है ट्रीटी बोला जाता है। मैं प्रोनाउंसिएशन ठीक से नहीं कर पा रहा हूँ but because I have dyslexia I could not do it, but I am trying my best. आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country does not share a land border with Iran. देखिए ईरान के साथ लैंड बॉर्डर कौन शेयर नहीं करता है, आपको ये बताना है। तो देखिए तुर्कमेनिस्तान, अर्मेनिया, टर्की या सीरिया। तो इसका राइट आंसर अर्मेनिया ही होना चाहिए। जी हाँ, sorry, Syria is the right answer. Iran के साथ जो है सीरिया अपना बॉर्डर शेयर नहीं करता है, D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, what is the India share of global export. तो देखिए ग्लोबल एक्सपोर्ट जो हम लोग करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मतलब होता है बाहर को आप भेजते हो, तो 1.7 होना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल, 1.7% हम लोग जो है पूरे वर्ल्ड को क्या करते हैं, चीज़ों को सप्लाई करते हैं। ट्रेड, जितना ट्रेड होता है उसमें हम लोग 1.7 के ही हिस्सेदार हैं। चाइना बहुत आगे हम लोगों से, हम लोगों को चाइना को पीछे करना है, तो आप लोग मेक इन इंडिया को इनिशिएटिव को आगे बढ़ाएंगे और इंडिया से बने हुए प्रोडक्ट को जो है ज़्यादा से ज़्यादा परचेज करें। अगर आपको सस्ता कहीं और भी मिल रहा है, दो पैसे ज़्यादा लग रहे हैं इंडियन प्रोडक्ट में, तो आप इंडियन प्रोडक्ट को परचेज कीजिए। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में आपको दिखेगा चाइना, जिसका परसेंटेज जो है बहुत हाई है। उसके बाद आपको यू यूएस दिखेगा, फिर जर्मनी और फिर नीदरलैंड्स। तो चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। आपको ये बताना है इंडिया की जो लेटेस्ट रैंकिंग है ना एशिया पावर इंडेक्स में, वो कितनी है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि fourth is the right answer. और एशिया में सबसे पावरफुल कंट्री के नंबर में अभी चौथे नंबर पे इंडिया आता है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और ये क्वेश्चन ऑफ the day आप लोगों के लिए रहने वाला है, आपको बस इसका आंसर करना है। ई एम आई का फुल फॉर्म क्या होगा, ए बी सी डी में आप आंसर चूज करके कमेंट करके बता दीजिए। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। देखिए अगर आप लोग सचमुच में गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हो, या आर्मी स्कूल की हो, या रीट, K B S, N B S, D triple S B, किसी भी एग्जाम में अपीयर होते हो, आपके पास ये बुक ज़रूर होनी चाहिए। और इस बुक की सबसे अच्छी बात यह है, इसमें 900 से जो है ना, 9000 से भी ज़्यादा जो है एम सी क्यूज़ है, तो आप इसे ज़रूर परचेज़ कर लीजिए। इसमें नाइन नाइन्टी थाउजेंड जो है क्या है एम सी क्यूज़ है, जिसमें सारे टॉपिक्स को बिल्कुल डिटेल से कवर किया है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर इसमें है। तो आप इस बुक को ले सकते हो। कमेंट बॉक्स में आपको जो है लिंक मिल जाएगा फ्लिपकार्ट अमेजोन का, वहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हो। ये मोबाइल नंबर भी देख लो, पब्लिशर का है, आप इन्हें कॉल करके इनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which ceremony marks the end of the Republic Day celebration in New Delhi. तो देखिए रिपब्लिक डे हम लोग अभी मना रहे हैं, क्वेश्चन शायद एग्जाम में आ भी जाए कि इसकी जो लास्ट सेरेमनी होती है, लास्ट रीति रिवाज जो है वो क्या होता है। तो देखिए बीटिंग the जो रिट्रीट है ना, इसी से हम लोग क्या करते हैं, 26 जनवरी को जो है विदा कहते हैं। ये लास्ट रिचुअल है, आप यहाँ से देख सकते हो। तो ये आप यहाँ पे देख पाओगे जब आप आओगे टुडेज इवेंट, तो beating the retreat is the last event. आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, which one is the capital of Lakshadweep. Lakshadweep की कैपिटल क्या है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Kavaratti is the right answer, C के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे और आगे जाने से पहले ना, अगर कोई हेल्पिंग हैंड बनना चाहता है, किसी की मदद करना चाहता है, मैंने अभी क्या बोला हेल्पिंग हैंड, तो कमेंट करके बताइएगा हेल्पिंग हैंड का क्या मतलब होता है, कमेंट करके आप लोग बता दो। अगर आप हेल्पिंग हैंड बनना चाहते हो तो क्या करना है आपको, सारे यूनियन टेरिटरीज का जो कैपिट आई मीन कैपिटल है ना, वो कमेंट करके आप बता दो। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which of the following countries does not share any border with Germany. Germany के साथ कौन बॉर्डर शेयर नहीं करता है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यूक्रेन। देखिए हाल में अभी जियो पॉलिटिक्स में क्या हुआ है ना कि रसिया जो है इन्वेड करना चाहता है किसको, यूक्रेन को। तो रसिया के साथ ना जर्मनी के कुछ दोस्ती वाले रिश्ते हैं। रसिया से ये नेचुरल गैस लेना चाहता है कौन, जर्मनी। तो जर्मनी सिंस जो है यूक्रेन के साथ कोई बॉर्डर भी शेयर नहीं करता है, तो इसलिए चाहता है कि यूक्रेन के ऊपर रसिया अटैक भी कर दे तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो C is the right answer. आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who were ancient Olympic game held in honour of, यानी कि एंशिएंट ओलंपिक गेम जो हुआ करते थे किसके ऑनर में होते थे। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Zeus. Zeus is the right answer. आप यहाँ से देख सकते हो, वेट ए मिनट, यहाँ से आप इनकी इमेज देख लो सबसे पहले, यहाँ से आपको इनकी फोटो भी दिख जाएगी, ज्यूस ये रहे। और आगे देखोगे आप तो यहाँ पे देख सकते हो आंसर भी क्या है, ए ही है। और सेवन सेवन बी सी में जो है पहला गेम स्टार्ट हुआ था, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को भी। आगे बढ़ेंगे, India celebrates national startup day. National startup day हम लोग कब मनाते हैं? तो बिल्कुल जो है 16 जनवरी को मनाते हैं, बिल्कुल रिपब्लिक से, रिपब्लिक डे से 10 दिन पहले। C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, with which country did Saudi Arabia fight a war in 1991। 1991 में सऊदी अरेबिया ने किसके साथ लड़ाई करी? तो देखिए सऊदी अरेबिया भी एक मुस्लिम कंट्री है, इराक भी एक मुस्लिम कंट्री है, लेकिन दोनों ने लड़ाई लड़ ली। देखिए सुया सिया सुन्नी का खेल है यहाँ पे, वो बात है। देखिए एक बात हमेशा याद रखिए ना, हमेशा यूनाइट रहो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। धर्म आपका बिल्कुल प्राइवेट अफेयर है, याद रखिएगा। आप क्या खाते हो, क्या पूछते हो, ये आपका बिल्कुल पर्सनल मैटर है। और जब भी आप वोट देने के लिए जाओ, कौन डेवलपमेंट कर रहा है उस पर आपको वोट देना चाहिए, ना कि धर्म जाति। अगर कोई जाति का कैंडिडेट है उसे वोट ना दें आप, मतलब दे भी सकते हो अगर अच्छा कैंडिडेट हो तो। मेरे कहने का मतलब सिर्फ है, सिर्फ ये क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए कि वो आपके कास्ट का है तो आप उसे वोट दे दोगे, या आपके धर्म का है तो उसे वोट दे दोगे आप। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, दरवाजा गैस जो क्रेटर है वो एशियन, सेंट्रल एशियन कंट्री में है, वो किस कंट्री में है? तो देखिए तुर्कमेनिस्तान में है ये, और यहाँ से आप इसकी इमेज देख सकते हो। ये जो, जो टूरिस्ट, जो टूरिस्ट है ना, बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं और इसे देखते हैं, यहाँ पे हमेशा आग लगी हुई रहती है। तो इसे जो है तुर्कमेनिस्तान के जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वहाँ की गवर्नमेंट है, इसे यहाँ पे बंद करने वाली है और इसे गेटवे ऑफ हेल भी कहा जाता है, नर्क का दरवाज़ा भी कहा जाता है इसे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, what is Ukraine's population. Ukraine के ऊपर अभी रसिया हाल में ही हमला करने वाला है, वहाँ पे उसने सैनिक को जो है बेलारूस के द्वारा घेर रखा है, कभी भी लड़ाई हो सकती है, थर्ड वर्ल्ड वॉर तो नहीं कहूँगा मैं, लेकिन यूक्रेन की पॉपुलेशन क्या है ये भी एग्जाम में आ सकता है। तो 4.4 इज द राइट आंसर. अगर कोई यूक्रेन की कैपिटल का नाम बता दे कमेंट में, बड़ा अच्छा लगेगा मुझे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। देखो मैं बार बार बोलता हूँ ना कि कोई बता दे, गूगल करके भी बता दो ताकि आपके दिमाग में एक बार याद रहे। लर्निंग बाय डूइंग का तो यही मतलब है ना कि कुछ करके सीखो आप। तो चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे भी मैंने पूछ लिया, वीडियो यहीं के खत्म करते हैं, आगे और भी क्लासेस आते रहेगी। Thank you so much for trusting us, believing us, have a good day.